दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार से यूपी और झारखंड के लिए शुरू होगी बसें। पटना से वाराणसी, जमशेदपुर और रांची जाना होगा आसान। जी हां, पटना से वाराणसी, रांची, जमशेदपुर समेत उत्तर प्रदेश और झारखंड के अन्य शहरों के लिए नई बस सेवा शुरू की जाएगी। इसके लिए सौ नई बसों का परिचालन लोक निजी भागीदारी के तहत शुरू होगा। इसके अलावा राज्य के अंदर पटना से विभिन्न जिला मुख्यालय के लिए भी नई बसें चलाई जाएगी। बिहार राज्य पथ परिवहन निगम ने इसकी तैयारी कर ली है। जल्द ही इसके लिए टेंडर जारी किया जाएगा। मालूम हो कि पटना से वाराणसी के लिए निगम की अभी कोई बस नहीं चल रही है। वहीं रांची और जमशेदपुर के लिए निगम द्वारा पहले से बसें चलाई जा रही थी, जो कोरोना संक्रमण को लेकर बंद कर दी गई थी। अब फिर से रांची और जमशेदपुर के लिए दो दो बसें चलाई जाएगी। इसी तरह पटना से गोरखपुर के लिए गोपालगंज होते हुए नई बसें चलेगी। बड़ी खबर, सभी बाढ़ प्रभावित लोगों को मिलेगी सहायता राशि। मंत्री राम सूरत राय बोले, छोटे लोगों का जुड़ेगा नाम। राजस्व एवं भूमि सुधार सह जिले के प्रभारी मंत्री राम सूरत कुमार ने कहा कि बाढ़ प्रभावित लोगों को सहायता राशि दी जा रही है। कई जगहों से सूची में नाम नहीं होने की शिकायतें मिल रही है। सभी छोटे बाढ़ प्रभावित लोगों का नाम जोड़ने का निर्देश दिया गया है। सूची में नाम शामिल होने के बाद सहायता राशि का भुगतान किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी ने स्थगित की मोटर यान निरीक्षक भर्ती परीक्षा। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग यानी बीपीएससी ने मोटर यान निरीक्षक भर्ती परीक्षा 2020 को स्थगित कर दिया है। यह परीक्षा 17 और 18 सितंबर को होनी थी। आयोग ने नोटिस में कहा है कि अपरिहार्य कारणों से अगले आदेश तक परीक्षा स्थगित की जाती है। नई तिथि की घोषणा बाद में की जाएगी। बड़ी खबर, बिहार में एक और मेडिकल कॉलेज को मिली मंजूरी। बिहाटा ईएसआईसी हॉस्पिटल में खुलेगा नया मेडिकल कॉलेज। जी हां, बिहार के वैसे छात्र छात्राएं जो मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं, यह खबर उनके लिए है। अगले साल यानी 2022 से एक और मेडिकल कॉलेज बिहार में शुरू होने जा रहा है। ऐसे में मेडिकल में प्रवेश के लिए इच्छुक छात्र छात्राओं के लिए बड़ी खबर है। राजधानी पटना के बिहाटा ईएसआईसी हॉस्पिटल में नया मेडिकल कॉलेज खुलेगा। राज्य सरकार की ओर से यह मांग की गई, इस पर विचार के बाद गुरुवार को केंद्र सरकार ने मेडिकल कॉलेज खोलने की मंजूरी दे दी है। अब 2022 सत्र से एमबीबीएस की 100 सीटों के लिए एडमिशन शुरू होगा। मेडिकल कॉलेज खोले जाने की मंजूरी दिए जाने को लेकर केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मंत्री मंगल पांडे ने धन्यवाद दिया और केंद्र सरकार का आभार जताया।
बड़ी खबर, कोहली नहीं रहेंगे टी ट्वेंटी के कैप्टन, विराट ने किया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद कप्तानी छोड़ने का ऐलान, चिट्ठी में वर्कलोड का हवाला दिया। जी हाँ, विराट कोहली ने टी ट्वेंटी फॉर्मेट के कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। इंग्लैंड दौरे के बाद ही से उनको हटाए जाने की चर्चा थी, लेकिन शुरुआत में बीसीसीआई इससे इनकार करता रहा। कोहली ने गुरुवार को खुद ही एक चिट्ठी ट्वीट करके ऐलान कर दिया कि वे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद इस फॉर्मेट की कप्तानी छोड़ देंगे। अब इस फॉर्मेट में रोहित शर्मा को कप्तान बनाया जा सकता है। कोहली ने चिट्ठी में लिखा कि मैं बेहद सौभाग्यशाली रहा हूं कि मुझे न केवल भारत का प्रतिनिधित्व करने का मौका मिला, बल्कि अपनी पूरी क्षमता के साथ इसकी कप्तानी करने का भी मौका मिला। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान के तौर पर मेरी यात्रा का साथ देने वाले हर एक इंसान को मैं शुक्रिया कहता हूं। टीम के लड़कों, support staff, selection committee, coach और हमारी जीत के प्रार्थना करने वाले हर भारतीय के बिना मैं ये नहीं करता था। कोहली ने कप्तानी छोड़ने की वजह भी बताई। लिखा, मैं यह समझ रहा हूँ कि वर्कलोड बेहद अहम होता है। मैं पिछले आठ नौ साल से तीनों फॉर्मेट में खेल रहा हूं और पाँच छह सालों से लगातार कप्तानी भी कर रहा हूं। मैं महसूस कर रहा हूं कि टेस्ट और वनडे में टीम इंडिया की कप्तानी के लिए खुद को पूरी तरह से तैयार करने के लिए मुझे थोड़ा सा स्पेस चाहिए। टी ट्वेंटी के कप्तान के तौर पर मैंने टीम को अपना सब कुछ दिया। आगे भी एक बल्लेबाज के तौर पर मैं टी ट्वेंटी में योगदान जारी रखूंगा। मुख्यमंत्री ने विश्वकर्मा पूजा की शुभकामनाएं। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मेहनत कशी और शिल्पकारों के सम्मान का प्रतीक विश्वकर्मा की पूजा प्रदेश एवं देशवासियों को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं दी है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य एवं देश के विकास में तकनीकी विशेषज्ञों, अभियंताओं एवं शिल्पियों की महत्वपूर्ण भूमिका है। उन्होंने तकनीकी विशेषज्ञों का आह्वान किया है कि प्रतिस्पर्धा के इस युग में अपने हुनर एवं कौशल का भरपूर प्रदर्शन कर मानकों के अनुरूप निर्माण कार्य का बिहार के विकास में योगदान दे। मुख्यमंत्री ने राज्यवासियों से विश्वकर्मा पूजा को आपसी भाईचारा, पारस्परिक प्रेम, सामाजिक सौंदर्य एवं शांतिपूर्ण सद्भाव के साथ मनाने की अपील की है। उन्होंने कहा कि वर्तमान में कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए प्रत्येक व्यक्ति का सचेत रहना आवश्यक है। लोग मास्क का प्रयोग जरूर करें। अगली बड़ी खबर, ट्रेन यात्रियों को मिली राहत, फिर से चलेगी पटना, इस्लामपुर और झाझा समेत 12 जोड़ी बंद मेमू ट्रेनें। लगातार बंद पैसेंजर ट्रेनों को चलाने की हो रही थी डिमांड। जी हाँ, कोरोना काल में पूर्व मध्य रेलवे के तहत बंद किए गए पैसेंजर ट्रेनों को धीरे धीरे करके चालू किया जा रहा है। अब 19 सितंबर से 12 जोड़ी बंद मेमू ट्रेनें फिर से चलेगी। इसमें पटना इस्लामपुर और पटना झाझा के बीच चलने वाली पैसेंजर ट्रेनें शामिल है। लगातार इन बंद पैसेंजर ट्रेनों के चलाने की मांग हो रही थी। आपको बता दें कि जिन 12 जोड़ी पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन शुरू किया जा रहा है उसमें Patna Jhajha MEMU passenger train, Patna Islampur MEMU passenger train, Gaya DDU MEMU passenger special train, Barauni Samastipur MEMU passenger special train, Barauni Katihar MEMU passenger special train, Katihar Samastipur MEMU passenger special train, Barauni Patna MEMU passenger special train, Samastipur Saharsa MEMU passenger special train, Koderma Barkakana passenger special train और Koderma Mahesh Munda passenger special train शामिल है। बड़ी खबर, आज नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर 30 लाख को लगेंगे टीके, इकहत्तर हजार मछलियां गंगा में प्रवाहित करेंगे बिहार के मंत्री। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इकहत्तरवें जन्मदिन के मौके पर स्वास्थ्य विभाग बिहार में जहां विशेष टीकाकरण अभियान चलाकर 30 लाख लोगों को कोरोना के टीके देगा, साथ ही 70 ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट का लोकार्पण भी होगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार स्वयं इस मौके पर कंकड़बाग स्थित पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में मौजूद रहेंगे। वे ऑक्सीजन प्लांट का लोकार्पण भी करेंगे। ये प्लांट विभिन्न सदर और अनुमंडल अस्पतालों में स्थापित किए गए हैं। वहीं बिहार के मंत्री मुकेश सहनी पीएम के जन्मदिन पर गंगा में इकहत्तर हजार मछलियां प्रवाहित करेंगे। बड़ी खबर, बिहार को अब मिलेगा पहले से ज्यादा कर्ज, केंद्र ने बढ़ा दी लोन लिमिट। जी हां, बिहार में विकास के रफ्तार को लेकर एक अच्छी खबर है। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए बिहार को मिलने वाले कर्ज की क्षमता पहले से बढ़ा दी गई है। केंद्र सरकार ने बिहार के कर्ज सीमा में इजाफा किया है। आपको बता दें कि बिहार के कर्ज लेने की क्षमता सोलह सौ निन्यानवे करोड़ बढ़ा दी गई है। 2021-22 की पहली तिमाही में पूंजीगत व्यय के लक्ष्य का पंद्रह फीसदी कर्ज होने के कारण केंद्र ने यह वृद्धि की है। पहली तिमाही यानी अप्रैल जून के दौरान ही कोरोना की दूसरी लहर कहर ढा रही थी। ऐसी परिस्थिति में बिहार में स्थायी संरचनात्मक विकास पर सालाना लक्ष्य का पंद्रह फीसदी खर्च होना काबिल तारीफ है। केंद्र सरकार की तरफ से पंद्रहवें वित्त आयोग के मानकों के तहत कर्ज सीमा बढ़ाने की हरी झंडी दे दी गई है। बड़ी खबर, अक्टूबर से भारत में लगनी शुरू होगी सिंगल डोज वैक्सीन, भारत सरकार ने दी मंजूरी, जानिए कितना प्रभावी है यह टीका। जी हां, अब तक भारत में लगने वाले कोरोना का हर टीका या वैक्सीन का डबल डोज लगवाना पड़ रहा था, लेकिन अक्टूबर से देश में सिंगल डोज का वैक्सीन लगना शुरू हो सकता है। भारत सरकार ने कल इस वैक्सीन को लेकर बड़ा फैसला लिया है। बड़ी बात यह भी है कि इस वैक्सीन का दाम भी बहुत ज्यादा नहीं होगा। भारत सरकार ने कल रूसी वैक्सीन स्पुतनिक लाइट के ब्रिजिंग ट्रायल के फेज थ्री की मंजूरी दे दी है। केंद्र सरकार ने स्पुतनिक लाइट का ब्रिजिंग ट्रायल कराने को कहा है। एक महीने में प्रक्रिया पूरी हो जाएगी और उम्मीद है कि अक्टूबर से ये वैक्सीन भारत में लगनी शुरू हो जाएगी। बड़ी खबर, डीसीएलआर कोर्ट में फिर से टाइटल सूट की होगी सुनवाई, बिहार सरकार का आदेश जारी। जी हां, बिहार में अब फिर से अनुमंडल स्तर पर ही जमीन विवाद का टाइटल सूट केस की सुनवाई हो सकेगी। भूमि सुधार उप समाहर्ता डीसीएलआर अब फिर से टाइटल सूट, स्वामित्व अथवा रैयती अधिकार सहित अन्य विवादों की सुनवाई कर सकेंगे। पटना हाईकोर्ट के फैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट द्वारा की गई व्यवस्था के तहत राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव विवेक कुमार सिंह ने सभी प्रमंडलीय आयुक्त डीएम को पत्र लिखकर डीसीएलआर की कोर्ट में टाइटल के मामलों की सुनवाई शुरू करने के निर्देश दिए हैं।
अगली बड़ी खबर, एनआईटी पटना में अब हिंदी में भी होगी इंजीनियरिंग की पढ़ाई, कोर्स को लेकर तैयारी शुरू। जी हां, एनआईटी पटना हिंदी में भी इंजीनियरिंग की पढ़ाई शुरू करने जा रहा है। इसके साथ ही यह देश का पहला संस्थान होगा जहां इंजीनियरिंग स्टूडेंट को हिंदी भाषा में पढ़ने का विकल्प मिलेगा। एनआईटी पटना के निदेशक प्रोफेसर पीके जैन ने गुरुवार को इसकी घोषणा की। प्रोफेसर पीके जैन ने कहा कि नई शिक्षा नीति में शिक्षा का माध्यम मातृभाषा किए जाने का प्रावधान है। इसको ध्यान में रखते हुए एनआईटी पटना में बीटेक फर्स्ट ईयर की पढ़ाई हिंदी माध्यम से शुरू हो रही है। यह नई सत्र 2021-22 से ही शुरू हो जाएगा। यह ऑप्शनल रहेगा। धीरे धीरे स्टूडेंट की संख्या बढ़ने पर अन्य क्षेत्रीय भाषाओं की पढ़ाई निर्भर करेगी। प्रोफेसर जैन ने बताया कि नई शिक्षा नीति का पालन करने के लिए एनआईटी पटना पूरी तरह से तैयार है। नए नए कोर्स व नए पाठ्यक्रम डिजाइन किए जा रहे हैं। अगली बड़ी खबर, आईजीआईएमएस में लीवर ट्रांसप्लांट के लिए मरीजों को मिलेगा 10 लाख का अनुदान। जी हाँ, पटना आईजीआईएमएस में लीवर ट्रांसप्लांट करने वाले मरीजों के लिए राहत भरी खबर है, क्योंकि अब यहाँ गरीब मरीजों को केंद्र व राज्य सरकार की मदद से 10 लाख रुपए का अनुदान दिया जाएगा। ऐसे में अब यहाँ 4 से 5 लाख रुपए में ही मरीजों का लीवर ट्रांसप्लांट हो जाएगा। इससे उन मरीजों को काफ़ी राहत मिलेगी जो पैसे की कमी के कारण लीवर ट्रांसप्लांट करने की सोच भी नहीं रहे थे। अगली बड़ी खबर, बिहार में जारी है वायरल बुखार का कहर, अस्पताल पहुंचे 1270 बच्चे, 111 किए गए डिस्चार्ज। जी हां, बिहार में वायरल बुखार से पीड़ित 1270 बच्चे बुधवार को इलाज के लिए विभिन्न अस्पतालों के आउटडोर में पहुंचे। स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के अनुसार इनमें से 78 बच्चों को इलाज के लिए अस्पतालों में भर्ती किया गया। वहीं राज्य में वायरल बुखार से पीड़ित 111 बच्चे स्वस्थ होने के बाद अस्पतालों से डिस्चार्ज भी किए गए। बुधवार को स्वास्थ्य विभाग के आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि राज्य के सभी प्राथमिक चिकित्सा केंद्रों से लेकर मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में वायरल बुखार से पीड़ित बच्चों की गहन चिकित्सा की जा रही है। बच्चों के इलाज को लेकर डॉक्टर व स्वास्थ्य कर्मियों को पहले से ही अलर्ट किया जा चुका है। बड़ी खबर, कोरोना की तीसरी लहर के लिए अगले तीन महीने बेहद अहम, केंद्र ने दिया राज्यों को तैयार रहने का निर्देश। जी हां, कोरोना की तीसरी लहर को लेकर अगले तीन महीने अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर अहम साबित हो सकते हैं। नीति आयोग के सदस्य और टीकाकरण पर गठित टास्क फोर्स के प्रमुख डॉक्टर वीके पॉल ने इसकी चेतावनी देते हुए राज्यों से इसके लिए पूरी तरह तैयार रहने को कहा है। इसके साथ ही उन्होंने लोगों से इन दो महीने के त्योहारी सीजन के दौरान कोरोना गाइडलाइन के पालन करने की अपील की है। और अंत की बड़ी खबर, ओला ने 24 घंटे में बेचे 600 करोड़ रुपए से ज्यादा के स्कूटर, कंपनी के दावा प्रति सेकेंड बेचे चार ओला स्कूटर। जी हां, ओला इलेक्ट्रिक ने अपने ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर की बिक्री का नया रिकॉर्ड बनाया है। कंपनी ने 24 घंटे में 600 करोड़ रुपए से ज्यादा के ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर के ओला एस वन और ओला एस वन प्रो बेच डाले। यह जानकारी ओला कंपनी के संस्थापक भाविश अग्रवाल ने ट्वीट करके दी है। उन्होंने ट्वीट करके बताया कि भारत ईवीएस के लिए प्रतिबद्ध है और पेट्रोल को खारिज कर रहा है। हमने चार स्कूटर प्रति सेकंड चरम पर बेचे हैं और दिन में 600 करोड़ रुपए से ज़्यादा मूल्य के स्कूटर बेचे हैं। आज आखिरी दिन है, आधी रात को खरीदारी बंद हो जाएगी। इस शुरुआती कीमत को लॉक करें और बेचने से पहले ओला ऐप पर खरीदारी करें। आज के लिए आपका सवाल बताएँ कि विराट कोहली के द्वारा टी ट्वेंटी में कप्तानी छोड़ने का फैसला सही है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएँ।